आज हम चना मसाला बनाएंगे जो प्रसाद के लिए बनाया जाता है और ये बनाना बहुत ही इजी है। मसाले के साथ कूट करके इसको बनाया जाता है। आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ज्योतिका। Jyotikakirasoi में आपका स्वागत है।
छोले मसाला बनाने के लिए मैंने लिया है ये 250 ग्राम छोले और इसको मैंने भिगो के 8-9 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था और अभी हम इसको प्रेशर कुक करेंगे। प्रेशर कुकर में हमने ऐड कर दिया और इसमें हम 1.5 कप पानी ऐड करेंगे। ये मैंने 1.5 कप पानी ऐड कर दिया है और इसमें ऐड करेंगे नमक और फिर इसको कुकर में पका लेंगे। 4-5 सीटी आने तक इसको पका लेंगे। ये मैंने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है और कुकर का ढक्कन बंद करके गैस पे रख दिया है। अभी हम मसाला अरेंज कर लेंगे। एक बाउल ले लेंगे छोटी सी और उसमें हम मसाला ऐड करेंगे। सबसे पहले मैंने लिया है ये हल्दी पाउडर, एक छोटी छोटी स्पून, और ये धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, साथ में लिया है गरम मसाला। आपको अगर गरम मसाला पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हो। अगर व्रत में गरम मसाला नहीं ऐड करते हो, व्रत के लिए बना रहे हो तो ये गरम मसाला स्किप कर लो। और ये ड्राई जिंजर पाउडर, जिसको सौंठ पाउडर बोलते हैं, वही। और इसमें मैं ऐड करूँगी अमचूर पाउडर। ये हो गया हमारा मसाला। इसके बाद सूखा मसाला में तड़का डालने के लिए हमने लिया है साबुत जीरा और हींग, स्वाद अनुसार नमक। हम मैंने सेंधा नमक यूज़ किया है और कोई भी कुकिंग ऑयल या घी भी, देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद है। मैं मसाला में थोड़ा सा ऑयल ऐड कर रही हूँ। इसमें मसाले में क्रीमीनेस आता है और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक घोल तैयार करेंगे। धीरे धीरे से पानी ऐड करेंगे, एकदम से नहीं ऐड करेंगे। इसको एक एकदम लिक्विड बनाना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, थोड़ा सा। मैं इस तरह से बनाती हूँ।
इसमें मैंने लगभग दो टेबलस्पून पानी ऐड किया और ये घोल मैंने तैयार कर लिया है। ये देखिए, इस तरह से। छोले जो मैंने प्रेशर कुकर में कुक किया था वो भी मैंने निकाल लिया है और ये देखिए, मैं इसको थोड़ा सा दबा के दिखाती हूँ। ये बिल्कुल पक गया है और कुक हो गया है और अभी इसमें हम तड़का डालेंगे। इसके लिए मैंने लिया है कढ़ाई। कढ़ाई में मैं गैस पे रख दिया और दो टेबलस्पून ऑयल ऐड कर दिया है। आप अपनी पसंद के अनुसार देसी घी यूज़ कर सकते हैं, सरसों का तेल यूज़ कर सकते हैं, कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने ऐड किया है हींग और साबुत जीरा। इसको थोड़ा सा फूटने देंगे। जी, जीरा जैसे ही थोड़ा सा कुक हो जाए और इसमें हम ऐड करेंगे मसाला। जो मसाले के हमने घोल बना के रखा था वो मसाला हम ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे, ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे क्योंकि मसाला जल सकता है। और इसको लगातार हिलाते हुए इसको थोड़ा सा कुक कर लेंगे इस तरह से। जैसे ही वो साइड से ऑयल निकलने लग जाएगा ना, तो हम इसमें हमारा उबला हुआ चना ऐड करेंगे। ये देखिए, मसाला कुक हो गया है और अभी हम काले चने को इसमें ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इस तरह से हम छोले को लगातार हिलाते हुए भून लेंगे और इसमें हम अभी नमक ऐड नहीं किया है। पहले भी हमने नमक ऐड किया था बॉईल करने के समय, लेकिन अभी हम चेक करेंगे और इसके बाद हम नमक ऐड करेंगे क्योंकि नमक ज़्यादा ना हो जाए। फिर इसको हम आठ से दस मिनट तक लगातार हिलाते हुए आ, हम भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इसको लगातार चलाते हुए इसको भूनना है। अभी हमने आठ से दस मिनट चने को भून लिया है और अभी हमारा ये चने बिल्कुल अच्छे से मसाले के साथ कोट हो गया है और हम दूसरे बर्तन में इसको निकाल लेंगे।
अभी ऊपर से हम हरा धनिया से गार्निश कर देंगे और ये अभी हमारा मसाला, चना मसाला तैयार हो गया है। ये मैंने प्रसाद के लिए बनाया है और अगर आप, मैंने गरम मसाला ऐड किया है, आप गरम मसाला स्किप भी कर सकते हो प्रसाद के लिए बनाते हो तो, आ, जैसे आपको पसंद है। मेरी रेसिपी और मेरी वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।